नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा दिल्ली पुलीस कॉंस्टेबल का जो आपका 8 दिसंबर का तीसरे शिप्ट का जो पेपर है वो उसमें आप थो चुका है और जितने भी जीके जीएस करेंट अफेर और computer के कोशन हमारे पास आये हैं सभी कोशन 100% सही है और इस सभी कोशन के आप PDF फाइल भी दोस्तों फ्री में डाउनड कर सकते हैं PDF फाइल डाउनड करने के लिए मैंने लिंक दिया है description बोक्स में उपर जिंक पे क्लिक करकि आप PDF फाइल को डाउनड कर सकते हैं और दोस्तों वीडियो में आगे वड़ू, उससे पहले आपको बता दूँ, इंडिया के नमबर वन मैत के टीचर अभिने सर्मा आपके लिए फ्री में दो मोक टेस्ट लेकर आए हैं, जिसमें टोटल चार सेट हैं, और हर सेट में 25 कोशन हैं, जिसका मोक टेस्ट 1 होगा आपका 13 दिसम्बर को, और मोक टेस्ट 2 होगा इसका 27 दिसम्बर को, इसके लिए दोस्तों आपको अनकेडमी का जो है ना एप वो डाउनलोड करना है, और मेरा जो कोड है ना ESP10, ये कोड आपको यूज करना है, तो चलिए फ्रेंड्स कोशन से स्टार्ट करते हैं सिधा, देखे दोस्तों आज जो है ना तीसरे सिफ्ट में काफी कोशन जो है वो खेल से पूछे, लगबग बात करेते हैं, तो 4 से 6 कोशन आपके ऐसे थे, जो खेल से आए थे, और लगातर मैं आपको कह रहा हूँ, स्पोर्ट से बहुत कोशन दिली पूलीस पूछ रहा है, आज एक कोशन पूछा गया खिलाडी से कि स्टुवर्ट ब्रोड जो है, ये किस देश के किर्केट के खिलाडी हैं, तो फ्रेंड स्टुवर्ट ब्रोड अगर बात करें इनकी, तो ये इंग्लैंड टीम के खिलाडी हैं, और ये जो है ना राइट हैंड फास्ट बोलर हैं इंग्लैंड के, और इन्होंने दोस्तों वर्ष 2020 में टेश क्रिकेट में 500 विकेट भी पूरे किये हैं, ये भी ध्यान रखेगा, एक कोशन पूछा गया था, रोष्टन चेस, ये किस देश के किर्केट की खिलाडी हैं, दोस्तों रोष्टन चेस की बात करते हैं, तो ये वेस्ट इंडीज के खिलाडी हैं, और ये ओफ स्पिनर बोलर हैं, और साथ में ये राइट हैनेट बैट्समेन भी हैं, तो ये दो किर्केटरों के नाम पूछे गए थे, स्टुवर्ट बोर्ड जो की इंगलेंड के हैं, और रोष्टन चेस जो की वेस्ट इंडीज के हैं, एक कोशन आपसे पूछा था कि रजिया सुल्तान दिल्ली सल्तनत की प्रथम महिला शाशी का कब बनी थी, दोस्तों अगर बात करें रजिया सुल्तान की, तो इनकी जो शाशन की अवदी थी, वो 1236 से लेकर 1240 तक थी, और इनका जो राजिया विशेक हुआ था, प्रोटेम स्पीकर की जो न्युक्ती है, वो किस के द्वारा की जाती है, अगर यहां पे बात करें अपने प्रोटेम स्पीकर की न्युक्ती की, तो यह दोस्तों जो है ना की जाती है, राश्ट्य पती के द्वारा, ठीक है फ्रेंड्स, एक कोशन आपसे आज पूछा गया अभिनव बिंदरा से समंधित की अभिनव बिंदरा ने किस ओलंपिक खेल में भारत के लिए गोल्ड मैडल जीता था दोस्तों अभिनव बिंदरा की अगर बात करते हैं तो इन्होंने 2008 बीजिंग ओलम्पिक में भारत के लिए पहला व्यक्तिगत ओलम्पिक गोल्ड मैडल जीता था ठीक है फ्रेंड्स ध्यान रखेगा एक कोशन पूछा था निमन में इसे किस खिलाड़ी ने कभी ओलम्पिक में मैडल नहीं जीता है तो देखिए सानिया मिर्जा इन्होंने अभी तक दोस्तों ऊलम्पिक में कोई भी मैडल नहीं जीता तो ये आपका अंस्वर हो जाता इस कोशन का और ये ओप्शन में भी था ठीक है फ्रेंड्स एक कोशन पूछा गया आपसे सबसे पहले दक्षिन विजय अभियान किसने सुरू किया। तो दोस्तों ये जो है ना देखिए दक्षिन भारत की विजय का मुख्यसरे मलिक काफूर को ही दिया जाता है। अलाउदिन खिलजी के शाशनकाल में दक्षिन में सरव प्रथम 1303 इसवी में तेलंगाना पर आकर्मन किया था। ठीक है दोस्तों एक कोशन पूछा गया चम्वालिस में सविधान संसोधन 1978 के तहट कोन से अनुचेद को हटाया गया था। अब देखिए मैं आपको लगातार कहा रहा हूँ दोस्तों आर्टिकल जुरूर याद करके जाओ क्योंकि आर्टिकल से धेर सारे कोशन पूछे जा रहे हैं दिल्ली पूलिस के एक्जाम में तो इसका आंस्वर पहले सुन लीजिए अनुचे 31 आर्टिकल 31 इसका करेक्ट आ गया था चमालिस में सविदान संसोदन से पहले यह अनुचे 31 के अंत्रगत एक मोलिक अधिकार था परन्तु इस अंसोदन के बाद इस अधिकार को अनुचे 301 के अंत्रगत एक विदिक अधिकार के रूप में स्तापित किया गया है ठीक है दोस्तों एक कोशन पूछा था आपसे मुंसी जो है वो निमन में से किस नदी की एक सायक नदी है देखिए मुंसी की अगर बात करते हैं दोस्तों मुंसी नदी कृष्णा नदी की एक सायक नदी है जो भारत के तेलंग आना राजये में भैती है एक कोशन आपसे पूछा था निमन में से कौन सी ब्रह्म काफी साइक न दिया है तो जो आपके ऑप्षिन में वो ऑप्षिन पे डिपेंड करता है कि इनमें से कौन सा आपको ऑप्षिन में दिया गया होगा जैसे कि सुवन शिरी, तिस्ता, त्रोसा, लोहित, बराग, आदि ब्रह्म पुतर की ये उपन दिया है, अब option पे depend करेगा कि कौन सा आपको option में इन में से दिया गया था, दोस्तो एक question आपसे reasoning का पूछ लिया गया, simple question है तो इसका answer आप मेरे को फटा फट से comment में दे देना, बहुत easy question था, और एक question है था, full form का की, full form क्या होता है, URL का, आप देखिए, URL का full form पहले भी पूछा गया था, दिल्ली पूलिस में और आज ये third suit में आपका repeat हुआ है, इसका full form बहुत यसान है, uniform resource locator, इसका होता है, full form, next आप से जो question पूछा गया, की पूस्तक बादशाय नामा में क इसका वर्नन मिलता है, दोस्तों पाशाय नामा एक मुगल कालिन इतियासी करती है, जिसकी रचना, अब्दुल हमीद लाहोरी ने की थी, पाशा नामा को मुगल बार्शा, सा जहां के शाशनकाल का प्रमानिक इतियास माना जाता है, इसमें सा जहां का संपुर्ण जो है ना महा कि अधसा है वो किस ने होस्ट किया था, इस प्रकार से कोशन था, और ऐसा ही कोशन एक सेकेंड शूट मे आप से पूझा था, और थерड शूट मे था कोशन आया है, कि 2004 में जो नेशनल फिलम महा क्यों गूशन किया था, सुच कांक मैशा हम्हाराश्ट में वश्य सा को क यहां पे हमारे candidates ने कहा कि 2020 का पूछा था, अगर 2020 का पूछा है आपसे, तो इसका यहां पे अंस्वर था, बहत्रवा स्थान है, विसु परतिस परदा सुचकांग 2020 में, अगर 2019 का पूछ लिया जाए, तो आपको होगे 43 वा, नेक्स्ट एक कोशन आये था, नाथप्पा जाकडी, जल विदुत परियोजना कहां पर स्थीत है, अगर बात करते हैं, आपे नाथप्पा जाकडी, जल विदुत परियोजना की, तो यह आपका दोस्तों, हिमाचल परदेश में जो है ना, वो स्थीत है, नेक्स्ट कोशन तो आप जुरूर लिखना comment box में next एक question है था दोस्तों computer से related ये question था MS Excel में zoom किस option में आता है अब देखिए हमारे पाथ जो है ना exact option नहीं है पर देखिए मैं थोड़ा detail में इसको आपको बता देता हूँ देखिए status जो बार होता है status बार MS Excel में text area के बिल्कुल नीचे होती है ठीक है दोस्तों इस बार में जो है ना zoom level नामक tool होता है जिसके सायता से seat को zoom in तथा zoom out अपने कर सकते हैं इसके अलावा भी बहुत से tool इस बार में होते हैं जैसे कि language word count page number आदी तो ठीक है दोस्तों तो इस परकार से आपको इस question का answer करना था एक question जो पूछा गया इन में से कौन सा data presentation को बनाता है अब ये question थोड़ा सा confusing है क्योंकि देखिए option के coding इसमें answer नहीं हो सकता ms office ms word ms excel या फिर wordpad तो दोस्तों जो data presentation बनाता है वो हमेशा power point बनाता है तो इस question का थोड़ा सा मेरे को doubt है अगर आपको answer आता है तो comment जरू करना इस question का next एक question जो पूछा था ms excel में नई file को खोलने की shortcut की कौन सी होती है अब देखिए computer से लगाता धेर सारी shortcut की अभी तक दिली police exam में आ चुकी है और एक और देखने को मिली नई file खोलने के लिए ms excel में control plus n जो है न अपने दबाते हैं next एक question पूछा था आपसे ms excel में cell edit कैसे करेंगे देखिए अगर हमें ms excel में cell को edit करना है तो cell b3 में click करके mouse button को दबा लीजिए और उसे दबाए रखकर खीजते हुए cell को जो है न क्लिक कीजिए या control के साथ x आप उसको दबाईए ठीक है दोस्तों next question आपसे पूछा था email में क्या नहीं हो सकता इनमें से क्या नहीं हो सकता तो इस परकार से option थे तो यह जो option दे रखे हैं इसके according अगर चलते हैं तो यह वाला option है option number two यह आपका answer हो जाएगा क्योंकि email में जो है न dollar के symbol का कोई भी use अपने नहीं करते हैं ठीक है दोस्तों तो friends लगबग लगबग अपने question जो है complete कर लिए हैं अगर आपका तीसरे शुक में paper थाज और आपको और question याद है तो इस video के comment section में जाकर आप अपने question comment करना और हो सके तो option भी comment कर दीजिएगा और दोस्तों वीडियो आप like और share तो करी देना और साथ में दोस्तों कल आपका 9 December का जो सटीक analyze है दिल्ली प्लीज का वो सबसे पहले देखने के लिए आप चैनल को subscribe करने के बाद notification जो bell होता है उसको own करके ओल पे select कर लीजिएगा